मेरा नाम है आफरिन बेगम मैं साधत नगर में रहती हूं कल में वी आईपी स्कूल को गई थी अडमिशन कराने के लिए तो जो लोग पहले में को मैं बोली क्या फॉर्मलेटी से बताई है वो तो फाहना मैं जो यह फॉर्मलेटी से बताई के जो रेजिस्टेंड फीस 10,000 है अपने फीस 10,000 है और 600 फाहन है वो लिए तो ठीक है अच्छी बात है मैं जो है सो में फिर आपको मंतली फीस क्या है वो तो मंतली फीस है एक बच्चे की 3,000 है वो लिए थी आपको यह एमांट बं दिया तो नूब ले एडमिशन फीस नहीं ले रहे खाली हम रिजिशन फी तो थीक अच्छी बाते हैं वोले दोनों का जो सो 20,600 पे करी पे करने के बाद बिल निकल गई को सब्स yaptली को समय उसके बाद बाते हैं की पे पूर्मालेटी कि the है गरता है सुप्य गए लब और ये देगी दिया ओस्वाद पूर्द आयले इधा तोटल टोटल 24,000 हो रहे दो बच्चों के 24,000 हो रहे पांच महने की भी फीज पेको अपर लेकिमेली नहीं मैंने पेकरती अभी तोनों नर्शेरी में है मैं क्या पेकर हो बच्चा पड़ा भीने क्यों तो नहीं हमारे स्कूल के पर्मेलीटी सरफ 15 परता आपको जरूरी है विए पी स्कूल है शाहिन अगर विए फी स्कूल तो नहीं मैं नए फेकर सकती है मेरा एमांट दे दो बलके वोली तो नया यंदे कि पर जाते बात करो बोले तो भी ना मैडम बात कर रहे ना सर बात कर रहे कोई भी बात कर अभी एक आईशा मैडम जो है में को बोल रहे कि आप स्कूल में आके हर्रैस्मेंट कर रहे हैं आपके ओपर केस दालती हूं वह रहे मैं बोली दालो प्रिया और बच्छे के जो सो बुक्स के पूरे लेना पड़ता आपको मैं अच्छा ठीक है ड्रेस का बोली जी आप ड्रेस पहना के देखके बोलना पड़ता है रहे हैं इतने साल से स्कूल चला रहे आपको लोगं को एक्स्पीरियंस नहीं है क्या बोलने का तो आप इसके बारह में शाकर बहुत को फोन करी पीयास में आके कंप्लेंट दी के माहरा एंवन ने दरहे ऐसा हरासमेंट कर रहे हैं को और हरासमेंट का केस जालते बोरे मेरोपर बलके मैं आकर आप जो सो कंप्लेंट दी किमांट होना और कुछ भी ने बस मेरा 20,600 अड़ तुम लोग का तुम लोग को जो सो फुल हो गया सो है वो यह बोलके थोड़ा गाली गलोस करके और वो एक अदमी चले गया मैं जो शाकिरबी की फोन करके पीएस को आके कम्प्लेंट करी अब आप पर रहे और 24,000 वो पे करो पर पांच मेने की फीज और 12,000 डोनों के पे करो और नोट बुक्स में 12,000 अब और अड्रेस बोल रहे हुए के दोनों का जो सु 6,000 में आता बरे अरे ऐसा सैस्कूल हें बोले तो बोल रहे है इसकूल का नाम देखो पड़ाई देखो ऐसा बोल रहे वो रफसर बोल रहे आईशा मेडम हर्रास्मेंट का केस जालते बोल रह झाल झाल